we are going to configurate our favorite Mercedes GLS Maybach जो की एक दम एंड है Mercedes की तरफ से आप लोगों को मालूम ही है बट हम लोग आ चुके हैं अभी वेबसाइट के उपर हैं आप लोग चेक आउट कर सकते हैं वेबसाइट काफी ज़्याद ऑपस है अपने पास सब कुछ बट अपन सिलेक करने वाला है Mercedes GLS, not normal GLS, GLS Maybach 600 4M, जो के आप लोगों मालूम ही है कितने की आती है बट Mercedes में और कोई भी premium brand में अपने को सिलेक करना होता है अपनी तरफ से जो भी features add-on करना चाहते है और इसके अदर add-on अपने को money भी लगते है तो आज हम लोग ready करने वाल है Mercedes GLS और Maybach और कितने में अपना सब कुछ package ready होता है Configurate करके वह checkout करते हैं तो पहले हमने सिलेक कर ली GLS, as you can see GLS में यह सा कुछ है 360 view भी हम check कर ही लेते हैं, like as you can see, इतने कुछ options मिल जाते हैं अपने को आप लोग front profile से देख सकते हैं क्या ही लग रही है, बट इसकी price XORUM 2.96 CR है, almost almost XORUM price 3 CR है तो आप लोग समझ लिए 3.30 something में on-road ready होती है, अपने पास काफी जादा options है, like configure करने के लिए हम अपने हिसाब से सब कुछ ही change कर सकते हैं, बट पहले अपन आज आते हैं, color options में, color options आप लोग देख सकते हैं, काफी जादा अपने पास है, हमने diesel variant चूज कर रहा है and as you can see green, maroon, white, polar white, क्या ही color के नाम है, आप लोग देखी सकते हैं, बट अपन चूज करने वाले है, एकदम end color, जो की रहने वाला है, कुछ green and brown, जो की एकदम end में है, और उसकी price है, almost, almost 40 lakhs, तो आप लोग समझ सकते हैं, एक fortuner आ सकती है, जो की इतनी price में, सिर्फ इसका paint ही हम लोग add on करने वाले है, तो हमने add कर लिया अभी paint, तो कुछ around अपनी exo room price हो चुकी है, बढ़ के 3.29 CR, exactly, और अभी तो सिर्फ paint ही हमने चूज करा है, आप लोग देख सकते है, कि क्या ही गजब का paint लगता है, side profile की बात करा है, इसा कुछ look आता है, और काफी premium लगता है, मेरे को, आप अपने ही सब से choose कर सकते है, as you can see, side profile और यह सब कुछ, तो क्या ही गजब की है, अभी ले तो नहीं सकते है, बढ़ अपनी dream car को ऐसे ही हम लोग visualize तो कर सकते है, अलोई wheels के पराज़ाद, अलोई wheels में अपने को add on मिलते है, बढ़ मेरे को जो भी पसंद है, क्यो की एक profile आती है, 22 inch के आप लोगों को मालूमी है, बट बात करें interior में, हमारे पास interior में काफी ज्यादा options है, नापा leather इसके अंदर यूज किया जाते है, और जो भी add on करने वाले है, हम लोग तो इसकी price को 31 lakhs होगी, जो की normal white proper interior है, 31 lakhs रुपी सिर्फ normal interior white के लिए, जो की white color maintain क करना बंदे के लिए कितना ही difficult होता है, आप लोगों को मालूमी है, पैसे वालों के sock और premium निसको और बढ़ाने के लिए बंदा pay करता ही करता है, बट अपन हम लोग अभी select करेंगे black proper और इसका कोई भी cost नहीं है, तो हमारी car 3.65 CR 14,900 रुपी में ready होती है, सिर्फ black interior और काफी साथ easy होती है, अभी trims, जो कि trims क्या है कि like dashboard के उपर जो भी glossy trims है, वो हम लोग change और customize कर सकते हैं, हमने normally black के अंदर black ही choice करी है, तो black के अंदर black choice करते ही हम लोगों को कुछ 145,000 रुपीस add-on करने पड़ते हैं, तो हमको dashboard में और यह सब कुछ जगा पे glossy black और with normal design के स सकते हैं, बट अपन चूज करने वाले इसके अंदर black interior के साथ, brown इतना ज्यादा नहीं जाता है, तो black ही choice करेंगे, क्योंकि अंदर काफी ज्यादा must design है, तो disney go high gloss black करके है, वो ही हम लोग choose करेंगे, तो वो check करते हैं, बट हम लोगों ने normally रखिया अभी, तो normally भी काफी अ options नहीं मिलते हैं, क्योंकि AMG model होता है, तो AMG में अपने को AMG वाला steering wheel मिल जाता है, बट इसके अंदर अपने को मिल जाता है, मेबेक का logo steering के उपर, जो की काफी ज्यादा premium लगता है, और मेबेक के अपने को जो भी, आप लोग accelerator और brakes pedal के उपर भी symbols देखने को मिल जाता है, नीचे आते हैं, हम लोग थोड़ा बहुत हैं, इंटिरियर में standard कुछ हम लोग change कर सकते हैं, आप लोग देखी सकते हैं, seat hitting plus four outer rear seat hitting का तो कहीं option है, बट ventilator और massage seat तो मिल ही जाती है, freeze add on करने के लिए 2 lakh कुछ और add on करने पड़ते हैं, और दो option है, और refrigerator में भी अपने को, तो seat सही है, हाँ, पीछे individual seat सही हम लोगों को, तो 5 lakhs around अपने को add करना पड़ता है, तो अपने को दोनों पीछे four seater बन जाती है, अपनी मेबेक और, वो ही चाहिए definitely, क्योंकि business class वाली fill लेगा ही बंदा इतना पईसा खर्चा है, तो कुछ around अपनी कारो भी है, सब कुछ add on करत 3CR 79,37,000 बोल भी नहीं पा रहा हूं, इतनी बड़ी amount हो चुकी है, तो आप लोग देख सकते हैं, इसके कुछ around मोटा मोटा चार करोर के नजिक तो पहुची गया है, कुछ normal सा modifications करके, यह normal नहीं है, Mercedes के लिए काफी बड़ी बात है, क्योंकि छोटी छोटी चीजों के काफी ज्यादा पैसे लगते हैं, design roof liner भी हम लोग change कर सकते हैं, like black भी रख सकते हैं, white भी अपनी normal white, black इंटी तो चूज कर रहा है, तो definitely black ही आएगा, और बात करते हैं, package इसकी, तो कुछ standard ही packages मिलते हैं, अपने को, multimedia और security में भी हम लोग कुछ ना कुछ add करते हैं, बट पहले open कर सकते हैं, सब कुछ हम लोग add on कर सकते हैं, like हम लोगों कुछ चाहिए, headphone तो हम लोग यो भी ले सकते हैं, 80,000 के, बट हम लोग anti-tap protection definitely package लेंगे, क्योंकि car चोरी करी जा सकती है, तो इससे हम car को बचा सकते हैं, तो 1,29,600 का ये back आता है, और इसके अंदर कुछ sensor लगे होते ह हैं, तो सब कुछ anti-tap, आप लोगों को मालूम ही है, like almost car में मिलता है, तो इसको अंदर हम लोगों को add on करना पड़ था, 1,29,000 और हमारी car अभी हो गई है, 3,80,66,600 रूपीज, तो आप लोग देखी सकते हैं, heated seat का options तो अपने कोछ चाहिए नहीं, क्योंकि इंडिया में को बर मस्टर के काफी crazy speakers आते हैं, like 12 something है, बट इसके अंदर हम लोग surround sound के लिए भी head on कर सकते हैं, और as you can see head up display के लिए extra almost 2.70 lakhs, आप लोग देख सकते हैं guys, क्या ही है, और कुछ MBUX rear seat entertainment system के लिए extra 6,12,000 रूपीज पे करने वड़ते हैं guys, आप लोग समझ सकते हैं, क्या ही ज 3D sound system के लिए 10,45,000 रूपीज एक कार आ जाती है, इतने में तो speaker speaker में, बट हम लोग ने सायद से यह करेंगे pick, तो कुछ 3,091,12,300 रूपीज में अपनी कार रेडी होती है, तो अल्मस्ट अल्मस्ट अपनी कार रेडी होने ही वाली है, चैसिस का भी option देखने को मिलता है, अपनी को चैसिस चैक करते हैं, तो ऐसा कुछ है, एक्टिव बाडी, कुछ काफी ज्यादा फायर एक्टिक नुटर हम लोगों को नहीं चाहिए, हमारी कार में हम लोग आग तो देफिनेटली नहीं लगने देंगे, इतनी मेहंगी है, इन्स्टूरेंस जो इतना मेहंगा ल मिलता है, जो की काफी क्रेजी होता है, आप लोग को मालूमिया, 3.91 CR की अपनी कार रेडी हो चुकी है, सब कुछ रेडी हो चुका है, as you can see, अपने पस है, अभी options आचुके है, क्या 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 है, हमने पैट्रोल टाइप चूज किया है, तो आप लोग देख सकते हैं, इचे बैठने वाली कार है, तो पावर का क्या करना, ड्राइवर को ही चलानी है, तो ऐसा कुछ माइल हाइबरिट के साथ, V8, 3090, 982 cm, अपने को मिल जाता है, एंजिन, जो कि अराउंड-अराउंड 4000cc का एंजिन, देखने को मिलता है, विट V8 के साथ, आप लोग समझ सकते टॉप स्पीड है जाती है, 250 की, और ये बंदा बगाएंगा नहीं इतना तो, क्योंकि सॉफ़र्ट रिवन कार है, और लेंथ और ये सब कुछ भी आप लोग चेक कर सकते हैं, वेट और ये सब कुछ, सीट्स अप्शन अपने पास, डीटल में अभी 5 डॉर, और टेंक कैप 2300 रूपीस में, तो आप लोग समझ सकते हैं, कि कुछ अराउंड अपनी कार 4 करोड में, सिर्फ और सिर्फ एक्सोरूम रेडी हुई है, मर्सेडिस GLS में बेक 600, तो आप लोग समझ सकते हैं, कि क्या ही क्रेजी है, तो कैसे लगा है, ये कॉन्फरिगेशन में कॉमेंट करक देखना चाहते हो, तो अभी कॉमेंट जरूर करना मिलते हैं, नई वीडियो में, तिल देन, बाई बाई